तो गुड मॉर्निंग एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग। आज की इस न्यू वीडियो में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। सुबह के छः बजे हुए हैं और हम लोग रामघाट में हैं, नहाने पहुंच गए हैं। और हम लोगों ने सबसे पहले रामघाट में नहाया सुबह छः बजे आकर, और अब हम लोग जो है वो जाएंगे होटल की तरफ और होटल में जाकर अपने कपड़े पहनकर और बैग पैक करेंगे और उसके बाद हम लोग रामघाट वापस आएंगे और रामघाट को आ, फिर घूमेंगे और साथ ही साथ आपको भी घुमाएंगे पूरा Chitrakoot में जो भी मंदिर है सारी जगह पर। और रात में हम लोग जिस प्लेस पर रुके थे उसका नाम है गणेश भवन, जो कि रामघाट से करीब करीब हंड्रेड मीटर के डिस्टेंस पर है। इसीलिए हम लोगों ने पास में ही आ, रुकने की जगह ली हुई थी ताकि हम लोगों को आने जाने में जो है प्रॉब्लम ना हो। तो दोस्तों आप भी अगर Chitrakoot आते हैं तो गणेश भवन में भी रुक सकते हैं। नॉर्मल सा चार्ज लगता है वहाँ पर, फोर हंड्रेड रुपीज़ हम लोगों का लगा था एक नाइट का। तो आप भी अगर आते हैं तो यहाँ पर रुक सकते हैं, काफ़ी अच्छा स्टे है, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। रोड में ही आ, स्टे मिल जाएगा आपको, यानी ज़्यादा अंदर भी नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों ये जो रिवर आप देख रहे हैं जो कि Chitrakoot में बहती है, इसका नाम है Mandakini River. और इस घाट को जो आ, कहते हैं इसको राम घाट कहते हैं। और राम घाट में बहुत सारे टेम्पल लगे हुए हैं जिनके मैं आपको आ, दर्शन कराऊंगा, जो भी यहाँ पर टेम्पल है राम घाट में। तो सबसे पहले जिस टेम्पल को अपन घूमने जाने वाले हैं, श्री मृत जितेंद्र नाथ मंदिर को। ये जो मंदिर है दोस्तों करीब करीब पचास साठ सीढ़ी चढ़कर ऊपर बना हुआ मंदिर है। और आप रामघाट आते हैं तो इस मंदिर में आना ना भूलें, ये प्रमुख मंदिर है रामघाट का। तो आप यहाँ पर भी आ सकते हैं घूमने के लिए, बहुत ही अच्छा मंदिर है। वैसे तो Chitrakoot में जितने भी मंदिर हैं दोस्तों सारे प्रमुख मंदिर हैं। लोग चारों धाम की यात्रा जब करते हैं तो Chitrakoot को एक महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। आ, Chitrakoot में भी लोग चारों धाम की यात्रा करने आते हैं। बहुत ही अच्छी जगह है, आप कभी ना कभी Chitrakoot ज़रूर आएँ। तो दोस्तों Chitrakoot कितनी महत्वपूर्ण जगह है आप इस बात से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब माता कैकेयी ने दशरथ जी से अपने दो वरदान मांगे थे, जिसमें कि उनका जो पहला वरदान था वो यही था कि राम जी को चौदह वर्ष का वनवास हो, और जो चौदह वर्ष का वनवास राम जी ने काटा हुआ था उनमें से 11 वर्ष 6 महीने वो Chitrakoot में ही राम जी ने काटे हुए थे। तो आप लोग समझ सकते हैं दोस्तों कि Chitrakoot जो है हमें अपने राम जी से जुड़े रखने की एक प्रेरणा देती है, ऐसी प्लेस है क्योंकि भगवान राम ने अपने 11 वर्ष 6 महीने यहीं पर व्यतीत किए हुए थे। तो चलिए दोस्तों हम लोग जो अब दूसरा टेम्पल घूमने जाएंगे रामघाट में, उसका नाम है purna kuti temple, जो कि रामघाट में ही लगा हुआ टेम्पल है। आप यहाँ पर भी आएँ, काफ़ी अच्छा है और ऊपर से जो नज़ारा आपको देखने मिलेगा वो पूरे रामघाट का देखने मिलेगा। आप यहाँ पर भी ज़रूर आएँ अगर आप रामघाट आते हैं तो।
तो दोस्तों हम लोग ऊपर पहुंच गए हैं। ये आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर मंदिर बना हुआ है और यहाँ राम जी विराजमान हैं, जो कि बहुत ही सुंदर मूर्ति है यहाँ पर। और मैं आपको दोस्तों यहाँ से पूरा Chitrakoot का नज़ारा दिखाता हूँ, जो कि पूरे रामघाट का आपको यहाँ से पूरा नज़ारा दिखेगा, जो कि बहुत ही अच्छा लगेगा। तो दोस्तों आप अगर Chitrakoot ट्रेन या बस से घूमने आते हैं तो आपको यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा पैदल चलना पड़ेगा। हम लोग अपनी बाइक से आए हुए थे तो हम लोग काफ़ी अंदर तक बाइक ला सकते हैं यहाँ पर अंदर आने के लिए, लेकिन जो ऑटो वाले रहते हैं वो काफ़ी दूर आपको उतार देते हैं। हनुमान जी की प्रतिमाएं आप देख सकते हैं, बहुत ही बड़ी बनी हुई है, रामघाट में ही बनी हुई है। तो दोस्तों Chitrakoot में इसके पहले भी बहुत बार आ चुका हूँ, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता है कि मैं जितनी बार यहाँ आता हूँ उससे ज़्यादा ही मुझे गंदगी देखने मिलती है। यहाँ पर Chitrakoot में बिल्कुल भी रामघाट में साफ़ सफाई नहीं है। यहाँ आप Mandakini River में भी नहाने जाते हैं तो दोस्तों इस Mandakini River में भी ना बहुत ज़्यादा नालों का पानी आता है। आप इसमें नहाएंगे तो आपको खुद ही इसके पानी से स्मेल आती हुई लगेगी। तो चलिए दोस्तों हम लोगों ने रामघाट को घूम लिया है और रामघाट के जो भी मंदिर थे हमने उनको भी घूम लिया है। अब अपन जो अगला टेम्पल यहाँ पर घूमने जाने वाले हैं Chitrakoot में, उसका नाम है कामतानाथ टेम्पल, जो कि रामघाट से दो से तीन किलोमीटर के डिस्टेंस पर पड़ता है। आप अगर आप बस से आए हुए हैं ट्रेन से तो आप यहाँ से ऑटो बुक करके जा सकते हैं। ये लोग चारों धाम घुमाने का भी ज़्यादा चार्ज नहीं लेते हैं, करीब हंड्रेड से टू हंड्रेड रुपीज़ लेंगे पर पर्सन का। और ये लोग आपको चारों धाम जो भी टेम्पल है यहाँ पे आपको सारे टेम्पल घुमा देंगे। तो दोस्तों आपको रामघाट के जस्ट बाहर ही काफ़ी सारे खाने पीने की जगह मिल जाएंगी। आप वहाँ पर खाना खाकर और फिर घूमने ही निकलें, क्योंकि यहाँ आपको काफ़ी ज़्यादा पैदल चलना पड़ेगा, तो उसके लिए थोड़ा सा एनर्जी आपके शरीर में रहेगी। और एक पानी की बॉटल ज़रूर कैरी कर लें दोस्तों, क्योंकि पानी यहाँ प्यास बहुत लगेगी, आपको पैदल भी चलना पड़ेगा। और अब हम लोग जाएंगे कामतानाथ टेम्पल। कामतानाथ टेम्पल के बाद हम लोग जाएंगे हनुमान धारा। हनुमान धारा जाने के बाद हम लोग वापस से अपने होटल जाएंगे और होटल जाकर फिर होटल को खाली करेंगे, वहाँ से जो भी बैग है अपना वो लेकर और फिर सीधे निकल जाएंगे जो बाकी प्लेसेस हैं घूमते हुए, और वापस से सिहोरा के लिए निकल जाएंगे। तो दोस्तों Kamadgiri जो टेम्पल है वो कामतनाथ पर्वत के नीचे बसा हुआ है और कामतनाथ जी का जो पर्वत है वो उसकी जो परिक्रमा भी लगाई जाती है और उस परिक्रमा को करने के लिए वो करीब करीब पाँच किलोमीटर की परिक्रमा रहती है। और आप अगर इस परिक्रमा को पूर्ण करते हैं तो लोगों का मानना यह है कि आपकी जो मनोकामना है वो भी पूर्ण होती है। और इस परिक्रमा के चारों ओर भगवानों के मंदिर बने हुए हैं और राम जी के और भरत जी के यहाँ पर आपको चरण के भी चिन्ह देखने मिलेंगे। इसलिए आप इस यात्रा को, अगर आपके पास समय है और आप अगर शारीरिक रूप से स्वस्थ हैं तो आप इस यात्रा में जब भी आते हैं तो कामतनाथ की जो परिक्रमा है आप उसको करें भी, उसको करना बिल्कुल ना भूलें। इसके बिना आपकी यात्रा जो है वो अधूरी मानी जाएगी। और दोस्तों एक बात मैं और आपको बताना चाहता हूं कि कामतनाथ की जो यात्रा है वो आधा कामतनाथ जो पर्वत है वो मध्य प्रदेश में आता है और आधा कामतनाथ जो है वो उत्तर प्रदेश में आता है। मतलब आप दोनों राज्य के बीच में है ये कामतनाथ टेम्पल। और दोस्तों कामतनाथ ही वो पहाड़ है जहाँ पर भगवान राम ने कुछ समय तपस्या की हुई थी। तो चलिए दोस्तों मैं आपको कामत जी के दर्शन कराता हूँ। आज बहुत ही ज़्यादा भीड़ है, इसलिए हम लोग लाइन में ना लगकर साइड से जाकर और भगवान जी के दर्शन करके और फिर यहाँ से निकल जाते हैं। ये जो आप सामने मंदिर देख रहे हैं यही है Kamadnathji का मंदिर और ये रहे हमारे कामतनाथ जी। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को हम यहीं पर ख़त्म करते हैं और अगली वीडियो में फिर मिलते हैं।